Hello everyone, very very good afternoon. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज है 29 फरवरी 2024 और आज बीएड कोर्स को लेकर एक लेटेस्ट अपडेट निकल के आ रही है। स्क्रीन पे आप सभी लोग देख सकते हैं कि अगले वर्ष से बीएड बंद, अब शिक्षक वही बनेंगे जो आईटीईपी कोर्स करेंगे। तो बीएड कोर्स फाइनली बंद होने जा रहा है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जैसे जो बीएड कर चुके हैं उनका क्या होगा, जो बीएड कर रहे हैं अभी वर्तमान में उनका क्या होगा, एंड जो इस वर्ष करेंगे 2024 में जो है एडमिशन लेंगे उनका क्या होगा, और नए कोर्स के बारे में बात करेंगे, इसकी योग्यता के बारे में बात करेंगे, कैसे एडमिशन होगा, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। टीचिंग एग्जाम की पल पल की लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए अभी कभी Education With Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी अपडेट आए वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आप लोग देखेंगे, पूरी वीडियो ज़रूर देखना, सब डाउट आपका क्लियर कर दूंगा। यहाँ पे देखिए, अगले वर्ष से बीएड बंद, अब शिक्षक बनने के लिए करना होगा आईईटीईपी कोर्स। ठीक है, तो आईईटीईपी कोर्स क्या है सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। यहां पे देखिए, national council for teacher education NCTE ने जो है अब शिक्षक बनने के लिए चार वर्षीय इंटीग्रेटेड बीएससी बीएड और बीए बीएड बंद करने का फैसला ले लिया है। शैक्षणिक सत्र 2025-26 से इन कोर्सों में जो है प्रवेश नहीं होंगे। हालांकि एनसीटीई की ओर से शैक्षणिक सत्र 2024-25 तक एडमिशन लेने वाले विद्यार्थियों की पढ़ाई जारी रहेगी। एनसीटीई ने बीएड की बजाय इंटीग्रेटेड टीचर एजुकेशन प्रोग्राम ला रहा है। देखिए, जो बच्चे जैसे एडमिशन लेंगे तो उनका चलता रहेगा, ठीक है। जैसे जो वर्ष इस वर्ष लेंगे एडमिशन, एंट्रेंस एग्जाम आया हुआ है, यूपी का आया है और भी स्टेट के फॉर्म आए हैं, तो उनको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। ये लास्ट होगा सेशन, ठीक है, बीएड का, क्योंकि बीएड की जगह पे क्या लाया जा रहा है, एनसीटी, ये वाला आपको देख सकते हैं, एनसीटी की तरफ से लाया जा रहा है, आईईटीपी कोर्स लाया जा रहा है बीएड की जगह पर। आगे देखिए, यहाँ पे इससे पहले ग्रेजुएशन के बाद दो साल की बीएड करते थे, लेकिन अब बारहवीं के बाद सीधे आईईटीपी कोर्स चार साल में कर सकेंगे। इससे अभ्यर्थियों को एक साल का फायदा होगा। आईईटीईपी कोर्स के लिए हर साल प्रवेश परीक्षा होगी। इसका जो एडमिशन होगा एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू होगा, जैसे अभी एडमिशन होता है, जिसकी मेरिट जारी की जाएगी। इसी आधार पर बनी रैंक के अनुसार अभ्यर्थियों को कॉलेज अलॉट किए जाएंगे। तो बीएड कोर्स जो है अगले सत्र से बंद कर दिया जाएगा, इसकी जगह पर आईटीईपी कोर्स जो है चालू किया जाएगा। इसकी योग्यता होगी ट्वेल्व। ट्वेल्व के बाद जैसे जो टीचिंग में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं वो डायरेक्ट इस कोर्स को करेंगे, क्योंकि अभी क्या होता है तीन साल ग्रेजुएशन में लग जाता है, दो साल बीएड में लग जाता है, तो टोटल पाँच साल लग जाते हैं, तो चार साल में आपका क्लियर हो जाएगा ये, ठीक है। अभी ये नहीं क्लियर किया गया, जैसे जो बच्चे ग्रेजुएशन किए रहेंगे ऑलरेडी तो उनका कैसे क्या होगा, तो वैसे अगर होगा सिस्टम तो उनका टू ईयर का ही होगा बीएड, ठीक है। ये वाला जो नया कोर्स होगा, केवल बीएड बंद किया जाएगा, इसकी जगह पे नया कोर्स लाया जा रहा है आईईटीईपी कोर्स, ठीक है। अब यहाँ पे बात करते हैं, जैसे जो बच्चे बीएड कर चुके हैं उनको भर्ती देखने का जो है मौका दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा, मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा? तो बिल्कुल मिलेगा, ठीक है। आप लोग जैसे बीएड कर चुके हैं तो आपको मौका दिया जाएगा। अब जो बीएड जैसे कर रहे हैं उनको कोई प्रॉब्लम होगी? कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ओके ना। ना ही इस वर्ष प्रॉब्लम होगी। जो बच्चे इस बार जैसे एडमिशन लेने जा रहे हैं एंट्रेंस एग्जाम देके, उनको भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। उनका जो सत्र है वो कंप्लीट किया जाएगा पूर्ण रूप से एंड उनको जो है भर्ती भी देखने को मिलेगी, ठीक है ना। होप करता हूँ सारा का सारा डाउट क्लियर हो गया होगा। और इसका जो फॉर्म है ये समझ लीजिए कि 2025 में जारी किया जाएगा नेक्स्ट सेशन से, ओके। तो इंटर के बाद जो भी जैसे अपना टीचिंग में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं तो वो ये IETP कोर्स करके जो है अपना टीचिंग में अपना कैरियर बना सकते हैं। बीएड कोर्स को बंद कर दिया जाएगा, इसकी जगह पर नया कोर्स लाया जा रहा है। तो अगर आप इस वर्ष जो है B.Ed entrance exam की तैयारी कर रहे हैं, बेस्ट बुक के बारे में नहीं पता है तो आप चक्षु प्रकाशन की बुक से अपनी जो है बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। ये देख सकते हैं कला वर्ग की स्टडी गाइड बुक है, इसमें आपको सभी सब्जेक्ट के topic wise most important question देखने को मिल जाएंगे। गाइड है 2700 से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 2017 से 23 तक की आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। यह पुस्तक हर हाल में अन्य पुस्तकों से श्रेष्ठ है, नए पैटर्न पर आधारित है पूरी पुस्तक। यहाँ पे देखेंगे आप लोग SRR publication की बुक, ये एग्जाम पैटर्न यहाँ पे दिया गया है एंड यहाँ पे इसकी विषय सूची देख सकते हैं। ये देख सकते हैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन लगाए गए हैं। हर क्वेश्चन का सोल्यूशन भी आपको इस बुक में देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप लोग नीचे देख सकते हैं स्क्रीन पे, ये देख सकते हैं। तो एक क्वेश्चन में लगभग 5 से 6 प्रश्न आपके जो है तैयार हो जाएंगे। तो बहुत ही अच्छी बुक है। इनकी जो है गाइड के अलावा प्रैक्टिस सेट की भी बुक आती है, तो अपनी तैयारी को और भी स्ट्रॉन्ग करने के लिए इनकी प्रैक्टिस सेट की बुक ले सकते हैं। दोनों पुस्तकें आपको हर मार्केट पे बहुत ही आसानी से मिल जाएंगी। आप सबसे बेस्ट है ऑनलाइन इसे परचेज कर सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दिया हूँ, ठीक है। तो ये बताइएगा ये अपडेट कैसी लगी, और आप लोग बताइएगा आप लोग बीएड कर चुके हैं या कर रहे हैं, आप लोग जरूर बताइएगा अपनी राय, ओके। कुछ भी डाउट्स हैं आप कमेंट बॉक्स में अपना डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि जो भी टीचिंग एग्जाम की अपडेट आए वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। Thank you so much, bye bye, take care.